Hello guys, welcome to Charapona. Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऑडियो क्लिप सुनाया था और उम्मीद करता हूं कि उस ऑडियो क्लिप को आप लोग बहुत ध्यान से सुने थे। तो आज हम बात करेंगे उस ऑडियो क्लिप के बारे में और उस ऑडियो क्लिप के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों तक शेयर करना चाहूंगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से ये क्वेश्चन रखना चाहता हूं दोस्तों कि उस ऑडियो क्लिप में जो चाचा ने जो उनकी बयान दिया है, तो उस बयान के ऊपर आप लोग कितना परसेंट ट्रस्ट करते हैं, ये हुआ पहला बात। और सेकंड बात यह है कि उन चाचा ने जो बयान दिया है, वो जो ऑडियो क्लिप है वो इतना दिन बाद किस लिए? क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत का जो ये हादसा है, ये जो केस है, ये केस लगभग एक साल से ज्यादा तो हो ही चुका है, लगभग एक साल दो तीन महीना चल रहा है। तो इतना दिन बाद आके ये जो क्लिप है वो क्लिप किस लिए लीक किया गया था, किस लिए वो क्लिप को बाहर निकाला गया, क्यों वो क्लिप को सबसे पहले नहीं दिया गया था सबके सामने, और वो चाचा भी इतना दिन से कहां थे, ये सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों। कहा तो यह जा रहा है कि उन चाचा का जो ऑडियो क्लिप है वो ऑडियो क्लिप सीबीआई तक पहुंचा दिया गया है और सीबीआई इसके ऊपर जांच पड़ताल कर रहे हैं, इसके ऊपर वो लोग काम कर रहे हैं ताकि ये जो क्लिप है वो कितना परसेंट ऑथेंटिक है ये जांच करने के बाद वो उन चाचा की जो बात कहा गया है उसी बातों के अनुसार वो लोग फिर से एक बार काम करेंगे, पर उससे पहले इसका ऑथेंटिसिटी चेक होगा। तो जिसके कारण मैं भी ये मेरा चैनल पे कह दिया था कि इसके ऊपर इसका जो ऑथेंटिसिटी है वो मैंने चेक नहीं किया था। तो आप आते हैं पॉइंट पर। पॉइंट पे आने से पहले और एक छोटा सा रिक्वेस्ट, मैं सभी यूट्यूबर जितना भी है उसी के साथ साथ देश की जितना भी संवाद माध्यम है सबके सामने मैं एक छोटा सा मेरा निवेदन रखना चाहता हूं। वो निवेदन यह है कि सुशांत सिंह राजपूत की केस में जितना सारा ऑडियो क्लिप या फिर जितना सारा वीडियो क्लिप जो रिलीज होते हैं या फिर आप लोग जिनके पास से जाके बयान लेते हैं उन लोगों का फेस रिवील मत करिएगा, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत जैसा एक वीवीआईपी आदमी का अगर कोई सिक्योरिटी नहीं रहता है, अगर उनके साथ कुछ भी हो सकता है तो ये सब नॉर्मल इंसान को कुछ भी हो सकता है। तो जिसके कारण जिसके लिए हम जिम्मेदार नहीं रह सकते, क्योंकि उनका अगर कुछ हो जाता है उनके लाइफ के साथ तो जिसके लिए सारा जिंदगी भर हमें ही पछताना पड़ेगा। तो जिसके कारण अगर हो सके तो उन लोगों की फेस रिवील ना करना ही बेटर है सबके सामने। हाँ, अगर हो सकते हैं तो आप वो वीडियो, आप वो ऑडियो सीबीआई तक या फिर जो प्रशासन की जो करता है उन लोगों तक पहुंचा सकते हैं, पर मुझे लगता है कि उन लोगों की सिक्योरिटी के खातिर वो उन लोगों की फेस रिवील ना करना ही बेटर होगा। तो अब आते हैं मेन पॉइंट पे। तो ये जो चाचा है, ये चाचा ने मतलब उनकी बातों से यही लगा मुझे कि यही दुनिया की आखिरी वो आदमी है जो कि आखिरी बार के लिए सुशांत सिंह राजपूत के साथ मिला था। यानी उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत के साथ, चाचा के बाद सुशांत सिंह राजपूत के साथ और किसी ने नहीं मिला।
तो उस चाचा का जो बयान है, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत ने उनको गुड नाइट तक भी कहा था तो उसके बाद उनका कहने के अनुसार उन्होंने दो लोगों का नाम कहा था। उसी के अंदर से सबसे जो अहम नाम मुझे लगा, क्योंकि एक तो था दाऊद का आदमी, जो कि बताया जा रहा है, फ़िलहाल पता नहीं कि कितना परसेंट सच है, पर जो शक का जो तीर है और जहाँ से मैं कंफर्म हुआ था कि उन्होंने वाजे का नाम लिया था। हाँ दोस्तों, और जो वो बाजे है, जिस बाजे के पास, जिस वाजे के पास वो माँ को याद है, जो माँ शमशान घाट पे रो रही थी, उस माँ का जो बेटा था, उस माँ का बेटा का नाम है सुशांत सदाशिव खेमकर। तो उनका आधार कार्ड वो सचिन वाझे के पास था, उन्होंने जब्त कर लिया था और वो ही सचिन वाझे, ये चाचा भी उनका ही नाम ले रहे हैं कि यही बाजे ने उस बिल्डिंग पे भी एंट्री किया था। मतलब सुशांत सिंह राजपूत की केस के साथ और कौन कितना परसेंट कनेक्टेड है, ये मैं दावे के साथ अगर नहीं भी कहूँ, पर ये ज़रूर कह सकता हूँ, ये सब सारे के सारे प्रूफ देख के कि Sachin Vaze definitely hundred percent connected है। और सचिन वाजे ये जो चीज है, ये सब काम किस लिए किया, किस लिए सुशांत सिंह राजपूत की घर में साढ़े बारह बजे की बाद से ये मिशन को स्टार्ट किया गया था। तो बहुत सारा केस हो सकते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के ऊपर वो बहुत दिनों से नजर रख रहे थे, या फिर सुशांत के साथ कोई पर्सनल दुश्मनी वो निकालना चाहते थे। उसी के साथ साथ चाचा ने तो ये भी बोला कि आठ तारीख को वो लोगों ने दिशा की जो कहानी है वो खत्म किया और तेरह तारीख को सुशांत की कहानी खत्म की, यानी वो दोनों कहानी खत्म करने वाला लोग एक ही है और वो है सचिन वाजे और दाऊद का आदमी। तो दाऊद का आदमी, दाऊद का आदमी मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं कि मैं सबके सामने यह रखना चाहता हूं कि किस तरीके से आज भी, आज भी दाऊद इब्राहिम ने ये मुंबई सिनेमा वर्ल्ड पे या फिर पूरा मुंबई पे आज भी उनका जो राज है वो कायम रखा है और जिसके ऊपर आज तक किसी ने कोई भी स्टेप नहीं ले पाया है। सुशांत सिंह राजपूत जैसा एक इंसान का, एक भोला वाला इंसान का ऐसा कांड हो जाता है उनके साथ, फिर भी आज एक साल दो तीन महीना हो रहा है, फिर भी आज सीबीआई की तरफ से कोई भी स्टेप नहीं लिया जा रहा है, इतना सारे भरपूर प्रमाण होने के बावजूद भी। और अगर आप लोग मुझे पर्सनली पूछते हैं कि वो ऑडियो क्लिप को मैं पर्सनली कितना परसेंट बिलीव किया, तो मैं कहूंगा कि मुझे वो क्लिप थोड़ा बहुत बिलीव में आया, क्योंकि उस क्लिप में कुछ ऐसा एलिमेंट था जिस एलिमेंट की बदौलत पर वो क्लिप को बिलीव किया जा ही सकता है, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसा कहा था। क्योंकि पहला जो बात है कि उस चाचा का घर सुशांत सिंह राजपूत के घर के आमने सामने है, और उसी के साथ साथ उन चाचा का जो बात है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि उनका जो सिक्योरिटी गार्ड्स है, यानी उनका जो, जो घर के जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं उनको सुलाया दिया गया था किसी भी पानी के माध्यम से, किसी भी ड्रिंक पिला के। तो अभी बात यह है कि क्या जो वहां पे सुशांत सिंह राजपूत की जो केस जो हम देखे थे, तो अभी बात यह है कि सुशांत सिंह राजपूत का जो केस हमने देखे थे, उनका जो वीडियो लीक हुआ था, जो उनको एंबुलेंस में डाला जा रहा था, उस टाइम पे हमने दो बॉडी का ज़िक्र किया था, सब कोई दो बॉडी का ज़िक्र किया था। उसी के साथ साथ सुशांत सिंह राजपूत की शमशान वाला जो बॉडी था, उसमें भी दो बॉडी का ज़िक्र किया गया था कि वहाँ पे दो बॉडी हो सकता है। तो क्या उस बॉडी में से वो एक बॉडी क्या वो सिक्योरिटी गार्ड का हो सकता है? और यह भी हो सकता है कि वो सिक्योरिटी गार्ड जो है, वो उस माँ का बेटा हो। कंफर्मेशन कुछ नहीं दे पाऊँगा, जस्ट मैं एक इमेजिनेशन आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, और जिसके कारण हो सकता है कि वो माँ रो रही थी। पर दोस्तों, सूत्रों के अनुसार जैसे पता चल रहा है कि सीबीआई इस क्लिप के ऊपर काम कर रहे हैं और सीबीआई कोशिश कर रहे हैं कि इस क्लिप की जो ऑथेंटिसिटी है वो जांच पड़ताल करने के बाद वो लोग भी इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। पर जैसे कि सुशांत सिंह राजपूत का जो केस है वो उन लोगों के हाथ में सौंपने के बाद वो लोग डिले के ऊपर डिले करते जा रहे हैं। पता नहीं ये क्लिप हाथ लगने के बाद वो लोग कितना तेजी से इसके ऊपर एक्शन लेगा। पर उम्मीद करूंगा कि ये जो क्लिप है वो अगर इसका जो ऑथेंटिसिटी है वो अगर प्रूफ हो जाए, वो अगर सही निकले, तो मतलब ये जो केस है वो सॉल्व करना ज़्यादा दिन की बात नहीं लगेगा, नहीं लगना चाहिए। तो अभी उम्मीद रहेगा कि हमारे देश की कानून व्यवस्था के ऊपर कि वो लोग इस क्लिप के ऊपर कितना सीरियस होके काम करते हैं और कितना जल्दी इसको शॉर्ट आउट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों बस यही है इस वीडियो में जो कि मैं आप लोगों के सामने रखने की कोशिश किया कि दुनिया की एक लौता इंसान जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को आखिरी बार जिंदा देखा था और जिसके ऊपर सीबीआई काम करना शुरू किया है। अभी पता नहीं सीबीआई जो काम कर रहे हैं ये भी कितना परसेंट सही है या फिर कितना परसेंट गलत, क्योंकि सूत्रों के माध्यम से जो खबर आते हैं इसके ऊपर ट्रस्ट करना थोड़ा बहुत मुश्किल हो ही जाता है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो का जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको अच्छा लगा। उसी के साथ साथ आप लोगों का जो राय है वो मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट करिए कि कौन कौन कितना परसेंट वो चाचा के क्लिप के ऊपर बिलीव करते हैं, जो एलिमेंट्स है जो कि उन ऑडियो क्लिप में था, क्या वो बिलीव करने के लायक था या फिर नहीं। मुझे लगता है पर्सनली वो बिलीव करने के लायक था क्योंकि उनकी बात से कुछ ऐसा ही लगा था। बाकी आप लोगों के ऊपर है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पर। टिल then सब कोई खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।